बच्चो आज हम अपने घर में टूटे हुए मटके से चूला बनाएंगे तो चलो वीडियो चुरू करते हैं आप देखलो हमने सबसे पहले अपने घर में एक टूटा हुआ मटका ले लिया है और उसे नापने के बाद राउंड करकर मिला कर हमने उसे ट्रिल मसीन से काट वी लिया है काटने के बाद अब हम बीचो बीच एक छेट कर रहे हैं जिससे हमें लकडी रखने में आसानी हो और उपर की तरफ एक और छेत कर दिया फिर हमने नीचे जमीन पर एक बेस बनाया जहां हमें अपना चूला रखना है इसलिए हमने सिमेंट और कुछ इंडों को लिया है दोनों इंडों सिमेंट को रखने के बाद उसमें हमने सिमेंट भर दी है जिससे हमारी मजबूती अब के प्सक्राइब सप्राइब कालि मजब सबक्राइब को सबूंगी जमा देंगे चारों तरफ से शिपकार देंगे फिर हम इसच्छी को कि आधिशनाल तार की मदद से बीच में भी हम लाल कलर की मिट्टी को ओपर नीचे हर जगा देंगे और टार्च चारत फीमें से definition कर देंगे फिर हम च। यह बनाया हुआ छेथ था वहां हम अपना Pipe दोग निकलता है और चारत फार वांडा से पहले आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो तो इस प्रकासे आप भी अपने घरमा चिकन टिकाप पका सकते हैं